Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के इस यूट्यूब चैनल पे। आज का वीडियो खासकर उनके लिए ज़रूरी है जो इनके पास कोई फेलोशिप नहीं है, क्योंकि आज के इस वीडियो में एक ऐसी पीएचडी अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करने वाला हूँ कि जिसमें एक कैटेगरी में किसी फेलोशिप की डिमांड नहीं की गई है। और इस इंस्टीट्यूट में आप कभी न कभी आपका एम रहा होगा कि इस इंस्टीट्यूट में जाके हम पढ़ें। तो जिस इंस्टीट्यूट की मैं बात करने वाला हूँ इस वीडियो में, वो इंस्टीट्यूट है AIIMS Bhopal. तो AIIMS भोपाल के पीएचडी के एडमिशन के रिगार्डिंग मैं इस, इस, मैं इस वीडियो में आपसे डिटेल शेयर करने वाला हूँ। इसमें सबसे पहले मैं आगे बढ़ने से पहले इसमें एलिजिबिलिटी क्लियर कर देता हूँ कि इसमें दो टाइप के स्टूडेंट्स को रखा गया है, कैटेगरी वन एंड कैटेगरी टू। तो समरी के तौर पे मैं बता दूं आपको, सबसे पहले बात कर लें कैटेगरी वन। तो कैटेगरी वन वो स्टूडेंट्स हैं जिनके पास कोई जेआरएफ फेलोशिप नहीं है। कौन? जिनके पास कोई जेआरएफ फेलोशिप नहीं है, इनको रिटर्न एग्जामिनेशन देना पड़ेगा, देन उसके बाद इंटरव्यू होगा। ठीक है, तो कैटेगरी वन के स्टूडेंट्स कौन कौन है? जिनके पास कोई जेआरएफ की फेलोशिप नहीं है, उनको पहले रिटर्न टेस्ट देना पड़ेगा, देन इंटरव्यू देना पड़ेगा। और इनकी जो फेलोशिप होगी एम्स में जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं उनके थ्रू आएगी। तो आपका सिलेक्शन होगा तो आपको एक प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा, उस प्रोजेक्ट में आप काम करेंगे, उसके थ्रू फेलोशिप आएगी। डिसएडवांटेज बस यही है कि आप अपना टॉपिक नहीं सेलेक्ट कर सकते, लाइक अपनी मर्जी से कोई टॉपिक नहीं सेलेक्ट कर सकते। इसमें जो इस प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है उसी प्रोजेक्ट पे आपको काम करना पड़ेगा। नेक्स्ट बात करें कैटेगरी टू स्टूडेंट्स की, तो कैटेगरी टू स्टूडेंट्स में वो स्टूडेंट्स आते हैं जिनके पास फेलोशिप है, जेआरएफ है, और ये डायरेक्ट आपका इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होंगे। ठीक है, तो कैटेगरी टू में वो स्टूडेंट्स होंगे जिनके पास जेआरएफ फेलोशिप है और डायरेक्टली वो इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होंगे, और इनके पास चॉइस रहेगी वो किस डिपार्टमेंट में वर्क करना चाहते हैं, किस टॉपिक पे वर्क करना चाहते हैं, ये उनके पास चॉइस रहेगी। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। सबसे बात कर लेते हैं अब डेट्स के बारे में। तो यहाँ पे जैसे मैंने दिख, दिखा दिया आपको, कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स जिनके पास फेलोशिप स्टाइपेंड प्रोजेक्ट के थ्रू मिलेगी, और कैटेगरी बी में वो स्टूडेंट्स होंगे जिनके पास खुद की फेलोशिप हो रहेगी। और उसके बाद यहाँ पे अब क्या डेट वगैरह है, क्या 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 एग्जामिनेशन पैटर्न है, तो मोड एंड टाइप में off, offline objective type test होगा, कहीं कोई ऑनलाइन एग्जाम नहीं होगा, कोई ऑनलाइन इंटरव्यू नहीं होगा, आपको AIIMS भोपाल में जाके इंटरव्यू देना और रिटन टेस्ट देना पड़ेगा। उसका duration of examination two hours का होगा। ये मैं कैटेगरी ए स्टूडेंट्स के लिए जो बात कर रहा हूँ, इनके पास कोई फेलोशिप नहीं, सिर्फ उन्हें रिटन टेस्ट में बैठना है। जिनके पास फेलोशिप जेआरएफ एग्जामिनेशन की फेलोशिप है उनको कोई रिटन टेस्ट नहीं देना है। उसके बाद डेट ऑफ एग्जामिनेशन इक्कीस अप्रैल को आपका एग्जामिनेशन होगा। इंटरव्यू जो होगा कुछ डेट दिन के बाद आपके वेबसाइट पे डिस्प्ले होगा। टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो सबसे पहले रिटर्न एग्जामिनेशन थ्री टू फाइव P M तक थ्री आवर्स का आप देख सकते हैं पेपर होगा, सॉरी टू आवर्स का पेपर होगा और आपको टू पी एम पे रिपोर्ट करना है। स्टेज टू इंटरव्यू का होगा और जो जिसकी डेट आगे जाके वेबसाइट पे डिस्प्ले होगी।
एग्जामिनेशन सेंटर सिर्फ और सिर्फ ये ध्यान रखिएगा, एग्जामिनेशन सेंटर सिर्फ AIIMS भोपाल में है और किसी सिटी में नहीं है। उसके बाद बात करें टाइप ऑफ एग्जामिनेशन, तो जैसा बताया कि जो रिटन एग्जामिनेशन होगा वो एमसीक्यू टाइप का होगा और जिसमें मैक्सिमम 80 मार्क्स होंगे। और जो सेकंड एग्जामिनेशन इंटरव्यू मार्क होगा उसमें 20 मार्क्स का इंटरव्यू होगा जिसमें आपका क्लिनिकल, प्रैक्टिकल और लैब बेस्ड असेसमेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर रिटर्न का 80 मार्क्स मिला के और इंटरव्यू का 20 मार्क्स मिला के टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे। और इसके बाद एक बात का और ध्यान रखिएगा, इंटरव्यू के लिए कौन एलिजिबल होगा, इंटरव्यू के लिए वही एलिजिबल होगा जो रिटन टेस्ट में 50% स्कोर करेगा। अब बात कर लेते हैं कैटेगरी बी स्टूडेंट्स के, जो उनके पास जेआरएफ एग्जामिनेशन है, इनके उनको सिर्फ इंटरव्यू देना है, इनको कोई रिटन टेस्ट नहीं देना। जो जेआरएफ एग्जामिनेशन जिनके पास है, इंटरव्यू की डेट डिस्प्ले वेबसाइट पर डिस्प्ले हो जाएगी। टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन भी शेड्यूल डिस्प्ले आपको दे दिया जाएगा। लोकेशन सेंटर ध्यान रखिएगा सिर्फ AIIMS भोपाल में है और कहीं भी लोकेशन नहीं है, कोई ऑनलाइन इंटरव्यू नहीं होगा, सारा ऑफलाइन इंटरव्यू होगा। उसका टोटल मार्क्स, इसका भी टोटल मार्क्स 100 और कट ऑफ जो है 50% रहेगा। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। और इस टेबल को आप देख लीजिएगा, इस टेबल में डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स दिए रखे हैं जिसमें कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो अपने चॉइस के हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं आप biochemistry के लिए कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, और यहाँ पे फेलोशिप अमाउंट भी मेंशन कर रखी है 31,000 प्लस एच आर ए। तो एक लिस्ट पूरी दी गई है कैटेगरी ए स्टूडेंट्स के लिए कि, कि, कि किन प्रोजेक्ट्स में वो काम कर सकते हैं। और इसमें आगे जाके एक और टेबल दिया गया है, अगर आप यहाँ पे नोटिस करें तो ये टेबल जो है कैटेगरी बी स्टूडेंट्स के लिए है, जो जिस डिपार्टमेंट वर्क करना चाहते हैं वो डिपार्टमेंट यहाँ से चूज कर सकते हैं। बाकी वो जो प्रोजेक्ट का टॉपिक होगा वो खुद अपना जो पीएचडी का काम होगा उसका टॉपिक वो खुद सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स अपना डिपार्टमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स को प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है, ध्यान रखिए कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स को प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है और कैटेगरी बी स्टूडेंट्स को डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है। और बात कर लेते हैं फीस की, तो फीस आपकी है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की 1000, जनरल, ओबीएस और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स की 1000 और एससी, एसटी, पीडब्ल्यू और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए कोई फीस नहीं है। तो ध्यान रखिएगा general, OBC, EWS male candidates की सिर्फ फीस है। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस मेल कैंडिडेट्स की फीस है 1000। उसके बाद एससी, एसटी, पीडब्ल्यू और वुमेन कैंडिडेट्स की कोई भी फीस नहीं है। अब इसमें अप्लाई करना है तो अप्लाई करने के लिए डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू आपको अप्लाई करना है और जो एप्लीकेशन फॉर्म इस वाउचर में दिया गया उसको फिल करके बाय हैंड या स्पीड पोस्ट 15 जो जून तक आपको यहाँ पे पोस्ट कर देना है। कोई और ऑनलाइन फिल्म फॉर्म नहीं फिल करना है, आपको पेमेंट के लिए डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है और जो एप्लीकेशन फॉर्म इस वाउचर के लास्ट में दिया गया इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उस फॉर्म को फिल करना है और आपको स्पीड पोस्ट या लाइक बाय हैंड जो भोपाल के पास रहता है वो बाय हैंड भी दे सकता है।
बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। आप क्वालिफिकेशन की नज़र देख लेते हैं। तो क्वालिफिकेशन में इसमें बेसिकली आपको लाइफ साइंस कैंडिडेट से मतलब है, तो लाइफ साइंस में किसी भी मास्टर्स डिग्री किसी भी लाइफ साइंस फील्ड से, जूलॉजी, बॉटनी, biochemistry, माइक्रोबायोलॉजी, इसके लिए एलिजिबल है इसमें। और 55% आपका क्वालिफाइंग डिग्री मार्क्स होना चाहिए। और ये ड्यूरेशन वगैरह तो बात की बात है। अब इससे बात कर लेते हैं क्या मार्किंग जो आपका कैटेगरी बी ए के स्टूडेंट्स के लिए क्या जो रिटन एग्जामिनेशन होने वाला था उसका क्या syllabus वगैरह रहेगा। तो उसमें क्या क्या टॉपिक्स रहेंगे आपके रिटन एग्जामिनेशन के लिए? Health science, life science, general knowledge, aptitude, research methodology, ये syllabus रहेगा रिटन एग्जामिनेशन का। हर करेक्ट आंसर के लिए आपको वन मार्क्स मिलेंगे और इसके बाद कोई भी इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, यह ध्यान रखिएगा। हर क्वेश्चन के लिए आपको वन मार्क्स मिलेगा, कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। उसके बाद इस लाइन को ध्यान से रखिएगा कि जो रिटन टेस्ट में 50% क्वालिफाई करे, 50% लाएगा, वही इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होगा। जैसे मैंने बताया रिटन टेस्ट आपका 80 मार्क्स का है तो आपको 40 मार्क्स लाने पड़ेंगे ताकि आप इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो जाए। कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स, कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स तो ऑलरेडी इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हैं, डायरेक्ट एलिजिबिलिटी उनकी। इसमें बाकी कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट डिटेल्स नहीं है, तो होप कि मैंने आपको सारी डिटेल बता दी। एक बार फिर से बता देता हूँ, इसमें दो टाइप के स्टूडेंट्स इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स जिनके पास कोई फेलोशिप नहीं है, उनकी फेलोशिप जो है AIIMS भोपाल में जो प्रोजेक्ट चल रहा है उनके थ्रू आएगी। इनको पहले रिटर्न एग्जामिनेशन में बैठना है, रिटर्न एग्जामिनेशन के बाद उसमें एट्टी मार्क्स का होगा, उसमें मिनिमम फोर्टी मार्क्स लाने पड़ेंगे। उसके बाद आप क्वालिफाई करेंगे, देन रिटर्न आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू ट्वेंटी मार्क्स का होगा। उसके बाद आपके रिटर्न और इंटरव्यू को मिला के आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। उसके बाद जो इंटरव्यू फेलोशिप स्टूडेंट्स हैं उनको डायरेक्ट इंटरव्यू देना, इंटरव्यू आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, उसके बेसिस पर उनका आ, बाकी जाके मेरिट लिस्ट बनेगा। कैटेगरी ए के स्टूडेंट्स को प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है, उन जो प्रोजेक्ट में आप सेलेक्ट होंगे उसी प्रोजेक्ट में आपको काम करना है, आप अपना अलग से कोई टॉपिक सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। और कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स आप अपना डिपार्टमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं, फिर डिपार्टमेंट से अपने हिसाब से आप टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद भी अगर कोई डाउट रहा तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम जरूर उसे जरूर सॉल्व करेंगे। Thank you, bye bye, take care and जय हिंद।